HELLO STUDENTS, next हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर 18। ये भी सेम कंसेप्ट है, लास्ट वाले के ऊपर बेस है। Point R divide a line segment between the axis, वही वाली चीज है। इस पॉइंट को मैं ए लेट कर रहा हूँ, आपको पता है वाई एक्सिस के ऊपर एक्स की वैल्यू क्या होती है सर, कुछ नहीं होती है। तो वाई एक्सिस के ऊपर ये आपके पास एक्स एक्सिस है, ये आपके पास वाई एक्सिस है। ओके, वाई एक्सिस के ऊपर एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपके पास, जीरो, और वाई की वैल्यू वाई। यहाँ देखो बी पॉइंट है, एक्स एक्सिस के ऊपर एक्स की वैल्यू तो होगी बट वाई की वैल्यू नहीं होगी। यहाँ पर कोई पॉइंट आर है ना, कोई भी मतलब लाइक एच कॉमा के मान रहे हैं, ये गिवन है, सॉरी मान नहीं रहे। ये बोल रहा है डिवाइड अ लाइन, ये आर जो है लाइन सेगमेंट को डिवाइड कर रहा है इन द रेशो वन रेशो टू। यहाँ पे अगर वन है तो यहाँ पर टू होगा आपके पास, इस रेशो में क्या कर रहा है, डिवाइड कर रहा है। ठीक है भाई, समझ में आ गया। इस लाइन की इक्वेशन बनाओ आप। तो सबसे पहले बाय सेक्शन फॉर्मूला क्या यूज कर रहा हूं मैं, सेक्शन फॉर्मूला। क्या कहता है सेक्शन फॉर्मूला आपके पास, ये कहता है कि जो आर पॉइंट होगा एच कॉमा के का, वो एक्चुअल के अंदर क्या होगा हमारे पास, ये कैसे निकला होगा, ये ऐसे निकला होगा M X two plus N X one divide by M plus N से, और यहां पर देखो M Y two plus N Y one divide by M plus N से, है ना। तो इसको मैं नेम दे रहा हूँ एक्स वन वाई वन, इसको मैं नेम दे रहा हूँ X two Y two. R H comma K equals to, ध्यान देना इस पर थोड़ा सा भाई, एम की वैल्यू कितनी है, ये आपके पास एज अ एम हो जाएगा और ये एज अ एन हो जाएगा। एम की वैल्यू वन हो गई, एक्स टू की वैल्यू देखो, एक्स टू की वैल्यू कितनी है आपके पास, एक्स ही है, एन की वैल्यू कितनी है हमारे पास टू है, और एक्स वन की वैल्यू कितनी है, जीरो है। डिवाइड एम प्लस एन यानी one plus two comma M की वैल्यू कितनी है हमारे पास वन है, वाई टू की वैल्यू कितनी है हमारे पास, वाई टू की वैल्यू हमारे पास जीरो है, प्लस एन की वैल्यू हमारे पास टू है, और वाई वन की वैल्यू कितनी है हमारे पास, ओनली वाई है, divide by one plus two. R H comma K equals to, इधर देखो ये एक्स प्लस जीरो हो गया, ये तो एक्स बाय थ्री हुआ ये, इधर देखो ये जीरो हो गई, ये टू वाई अपॉन थ्री हुआ ये। अगर मैं इनको कंपेयर करता हूँ तो यहाँ से हमारे पास ऑन कंपेयरिंग एच की जो वैल्यू आएगी वो आएगी एक्स बाय थ्री, ठीक है। यहाँ से मैं थ्री को इधर भेज के एक्स का वैल्यू निकाल सकता हूँ थ्री एच, एंड के का जो वैल्यू है वो है टू वाई बाय थ्री, तो थ्री के डिवाइड बाय टू करके मैं वाई का वैल्यू निकाल सकता हूँ। मुझे बताओ ये दोनों चीजों में कोई दिक्कत है क्या एक्स और वाई की वैल्यू निकालने में? क्लियर है, यहाँ पे एक्स की वैल्यू कर दी, यहाँ पे वाई की वैल्यू कर दी। अब ये बोल रहा है अब लाइन की इक्वेशन बनाओ आप। Equation of line that passes through, जो किससे पास कर रही है आपके पास, ए पॉइंट से। ए पॉइंट का मतलब है जीरो कॉमा वाई, यानी जीरो कॉमा थ्री के minus two, zero comma three के अपॉन टू है ना, zero comma three के अपॉन टू वाई की वैल्यू, ठीक है। एंड बी की जो वैल्यू है वो क्या है हमारे पास, एक्स कॉमा जीरो, एक्स की वैल्यू है थ्री एच।
ठीक है, मुझे बताओ यहाँ तक कोई डाउट नहीं है ना, कोई किसी को कोई दिक्कत नहीं है ना? बिल्कुल नहीं है सर। अब ध्यान देना, इक्वेशन ऑफ लाइन बनानी है आपको, तो बनाओ। क्या होता है फॉर्मूला हमारे पास, y minus y one equals to m, m की जगह मैं डायरेक्टली वैल्यू रख देता हूँ यहाँ पर, y two minus y one upon x two minus x one और ये एक्स माइनस एक्स वन। इधर देखो ये वैल्यू हमारे पास क्या थी, देखो एक्स वन वाई वन थी वैल्यू, ये थी एक्स वन वाई वन, ये है आपके पास एक्स टू वाई टू, ये थ्री एच है क्या, एक सेकेंड, हाँ थ्री एच है ये। चलो y minus y one, y one की वैल्यू कितनी है, three k upon two equals to y two minus y one, y one two की वैल्यू जीरो माइनस वाई वन की वैल्यू कितनी है, three k upon two upon x two की वैल्यू कितनी है, थ्री एच, एक्स वन की वैल्यू कितनी है जीरो। इधर आ जाओ, एक्स माइनस एक्स वन की वैल्यू कितनी है जीरो, इधर ले लो आप एलसीएम, ये हो जाएगा टू वाई, या फिर कांस्टेंट वैल्यू अपन एक तरफ भी कर सकते हैं वैसे तो, चलो देख लो यार। हाँ देखो कितना हो गया हमारे पास, ये हमारे पास हो गया है two y minus three k upon two equals to, यहाँ कितना हो जाएगा negative three k by two multiply three h. भाई इसमें जीरो में जाएगा तो ये का ये वैल्यू आ जाएगा, अपॉन में थ्री एच है, और फिर ये क्या होगा थ्री एच इससे मल्टीप्लाई हो जाना, तो ये थ्री से थ्री कैंसिल आउट हो गया, ठीक है, और यहाँ पर वैल्यू है ओनली एक्स बचेगी आपके पास, तो ये टू से टू भी कैंसिल हो गया, कितना बचा two y minus three k equals to minus k upon h, ठीक है, और ये है आपके पास एक्स। देखो फाइनली क्या वैल्यू बची हमारे पास, इसको मैं क्रॉस करता हूँ इधर, तो ये two y h minus three k h equals to minus k x, इधर लो इस वैल्यू को, तो ये देखो पॉजिटिव में k x plus two y h equals to three k h, या फिर इसको ऐसे भी लिख सकते हो k x plus two y h negative three k h equals to zero. This is your required equation of line. Clear है यहाँ पे? This is complete question number 18।